चंद्रयान 3 की अपार सफलता के बाद सबकी नजरें इसरो के मिशन गगनयान पर टिकी हुई है हाला कि मिशन गगनयान अगले साल यानी 2025 के लिए शेडियूल है लेकिन उससे पहले इसरो महिला रोबोट व्योमित्र को अंतरिक्ष भीजने की तैयारी में है व्योमित्र की सफलता के बाद ही अंतरिक्ष यात्रियों को भीजा जा सकेगा केंद्र विज्यान एवं प्रद्योगी की राज्यमंत्री डॉक्टर जुतेंदु सिंग की दी हुई जानकारी के मताबिक मानव रहित व्योमित्र मिशन इसी साल जुलाई 24 के बाद निर्धारिक किया गया है तो आईए जानते हैं इस्तरों के मिशन गगनियान के बार है साथ ही हम जानेंगे कि कौन है ये हुमनाइड रोबोट व्योमित्र जिसे इस साल अंतरिक्ष भीजा जा रहा है और ये रोबोट स्पेस में क्या करेगी सबसे पहले हम जान लेते हैं व्योमित्र का मतलब क्या है दरसल व्योमित्र संस्कृत भाशा के दो शब्दों व्योम और मित्र से मिलकर बना है इसमें व्योम का मतलब है अंतरिक्ष और मित्र का मतलब है दोस्ट व्यों मित्र humanoid robot है यानि इंसानों की तरह चल फिर सकते हैं इंसानों के हाव भाव समझ सकते हैं साथ ही artificial intelligence का यूज करके इंसानों के सवालों का जवाब भी दे सकते हैं humanoid robot के दो खास हिस्से होते हैं जो उन्हें इंसान के तरह प्रतिक्रिया देने और चलने फिरने में मदद करते हैं पहला हिस्सा होता है sensor sensor की मदद से robot आसपास के वातावरन को समझते हैं camera, speaker और microphone sensor से ही control होते हैं एक तरह से ये robot की आँख, मुँ और कान होते हैं और इनकी मदद से humanoid देखने, बोलने और सुनने का काम करते हैं दूसरा हिस्सा होता है actuator ये खास तरह की motor होती है जो इंसान की तरह चलने और हाथ-पैरों के movement में मदद करती है इसकी मदद से humanoid normal robot की तुलना में विशेश तरह के action कर सकते हैं इंसानों से पहले वियो मित्र को अंतरिक्ष में भेजने की सबसे बड़ी वज़ा ये है कि ये महिला रोबोट अलग-अलग मापदंडों की निगरा निकर सकती है अलर्ट जारी कर सकती है और लाइफ सपोर्ट ऑपरेशन को भी अन्जाम दे सकती है सिर्फ इतना ही नहीं ये महिला रोबोट शे पैनलों को अपरेट करने और सवालों के जवाब देने में भी सक्षम है महिला रोबोट अंतरिक्ष यात्रियों की तरह ही काम करेगी और जरूरी दिशन निर्देशों को समझेगी ये ग्राउंड स्टेशन में विज्ञानिकों और टीम से संपर करके बाद भी कर सकेगी प्रधानमंत्री मोधी ने 15 अगस 2018 को मिशन गगनियान का अलान किया था चंद्रयान 3 और एजिते L1 के बाद इसरू के विज्ञानिक मिशन गगनियान की तैयारी में जुटे हैं इसका मकसद अंतरिक्ष यात्रियों को स्पेस में भेजना है इसरू ने गगनियान की टेस्ट वीकल फ्लाइट भीते साल 21 अक्तूबर 2023 को लाँच की थी और इसका मकसद अंतरिक्ष यात्रियों को प्रिथ्वी से 300-400 किलो मेटर उपर स्पेस की निचली कक्षा में ja जाएगा ये मिशन तीन दिन का होगा मिशन काम्याब रहा तो सोवेट, रूस, अमेरिका और शीन के बाद भारत अंतरिक्ष में इंसानों को भेजने वाला दुनिया का चौथा देश बन जाएगा